Hello friends, welcome to my channel. Friends, pregnancy का समय एक ऐसा समय होता है जब महिला के शरीर में अलग अलग जगहों पर दर्द होता ही रहता है। कभी आपके कमर में दर्द होता है तो कभी सर में तो कभी पैरों में, और इसी तरह कई बार महिलाओं के प्राइवेट पार्ट में भी दर्द होने लगता है। तो आज के इस वीडियो में आप जानेंगे कि आपको भी अगर प्राइवेट पार्ट में दर्द हो रहा है तो ये नॉर्मल है या नहीं, कब आपको चिंता करनी चाहिए, इसके कारण क्या होते हैं और इस दर्द से आराम पाने के लिए आप क्या कर सकती हैं। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। फ्रेंड्स, pregnancy में हर गर्भवती महिला को प्राइवेट पार्ट में दर्द होता ही है। किसी को जल्दी तो किसी को देरी से दर्द शुरू होता है, लेकिन लगभग सभी महिलाओं को दर्द होता है। तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन कुछ केसेस हैं जब आपको प्राइवेट पार्ट में दर्द होता है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत है। चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि आपको pregnancy में प्राइवेट पार्ट में दर्द होता क्यों है। इसका सबसे पहला कारण है आपके प्राइवेट पार्ट का ड्राई हो जाना। pregnancy के दौरान आपके शरीर में हार्मोनल बदलाव होता रहता है, जिसके वजह से आपका प्राइवेट पार्ट कई बार ड्राई हो जाता है और इसी वजह से आपको प्राइवेट पार्ट में दर्द होता है, लेकिन समय के साथ ये दर्द खत्म हो जाता है। दूसरा कारण है शिशु का बढ़ता हुआ आकार। जैसे जैसे आपकी pregnancy आगे बढ़ेगी बच्चे का भी आकार बढ़ता जाएगा, जिसका दबाव आपके पेल्विक एरिया पर पड़ेगा, जिसके वजह से आपको प्राइवेट पार्ट में दर्द महसूस हो सकता है। तीसरा कारण होता है आपके शरीर में गर्भाशय का आकार। जब आप pregnancy कंसीव करती हैं तो आपका शरीर अपने गर्भाशय को बढ़ाना शुरू कर देता है ताकि बच्चे के लिए वो जगह बना सके, और इसी वजह से आपको प्राइवेट पार्ट में दर्द होना शुरू हो जाता है। चौथा कारण होता है यूरिन ना करना। pregnancy के दौरान गर्भवती महिलाओं को ज़्यादा पानी पीने की सुझाव दी जाती है। ऐसे में आपको बार-बार टॉयलेट भी आती है, लेकिन कई महिलाएं आलस के वजह से कि उनको टॉयलेट ना जाना पड़े तो ऐसे में वो टॉयलेट को होल्ड करने लगती हैं, जिसकी वजह से आपको प्राइवेट पार्ट में दर्द होने लगता है। तो ये तो थे कारण। तो ऐसे में आपको चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ये सभी महिलाओं के साथ होता है। लेकिन एक ऐसी कंडीशन होती है जब आपको pregnancy में प्राइवेट पार्ट में दर्द हो तो आपको थोड़ा सा चिंता करने की ज़रूरत है। अगर आपके प्राइवेट पार्ट से अजीब सी स्मेल आने लगे, आपके प्राइवेट पार्ट से वाइट डिस्चार्ज की जगह हल्का सा येलो डिस्चार्ज होने लगे, आपके प्राइवेट पार्ट में खुजली महसूस होने लगे या जलन होने लगे, तो ये इन्फेक्शन की निशानियां होती है। ऐसे में डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। चलिए अब जान लेते हैं प्राइवेट पार्ट में दर्द से बचने के उपाय के बारे में। सबसे पहले आप अपने टॉयलेट को होल्ड करना बंद कर दें। अगर आपको टॉयलेट आए तो तुरंत ही टॉयलेट पास करें।
दूसरा, आप जब भी वॉक करें तो धीरे धीरे हल्के हल्के स्टेप लें, झटके से कोई भी काम ना करें, आराम से चले, आराम से उठें, आराम से बैठें, कोई भी काम जल्दीबाजी में ना करें। अगर आप लेटती हैं तो लेटते वक्त जितना ज़्यादा हो सके आप करवट लेकर ही लेटें, सीधा ना लेटें। करवट लेकर अगर आप ले-, लेटती हैं तो आपके प्राइवेट पार्ट में दर्द की समस्या नहीं होती है। अगर आप सीधा लेटती हैं तो आपके कमर में दर्द की समस्या होती है, pet ke nichle hisse me dard की समस्या होती है, साथ ही आपके प्राइवेट पार्ट में भी दर्द की समस्या होती है। तो ऐसे में जितना ज़्यादा हो सके आप करवट लेकर ही लेटें। अगर इन उपायों को आप अपनाती हैं तो आपके प्राइवेट पार्ट की दर्द की जो समस्या है वो ख़त्म हो जाती है। फिर भी अगर आपको आराम ना मिले तो आप डॉक्टर से संपर्क करें, मेडिसिन भी आप ले सकती हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलूंगी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। अपना खास ख्याल रखें। बाय।